सो anime की स्टार्टिंग में हिमेनो कहती है कि आरआई अभी तो तुम नीचे गए थे सीढ़ियों से, लेकिन वापस आए ऊपर से कैसे? हिमेनो कोबेनाई को डबल पीस साइन बनाने को कहती है क्योंकि कोबेनाई इस बात से बहुत डर चुकी थी और पागलों की तरह बर्ताव कर रही थी। हिमेनो भी सेम चीज़ करती है और फिर वहीं आ जाती है। हिमेनो आकी से पूछती है यहाँ क्या चल रहा है, तो वो कहता है कि ये सब किसी डेविल ने ही किया होगा। अब आकी रूम में जाता है जहाँ वो देखता है कि रूम विंडो के दूसरी साइड में भी रूम है। अब आकी समझ जाता है कि हमें एट्थ फ्लोर पर ट्रैप कर लिया गया है। अब आकी और सभी रूम में होते हैं। आकी कहता है अब हम चाहे कितनी कोशिश क्यों ना कर लें, हम एट्थ फ्लोर में फंस चुके हैं, बिल्डिंग का एलिवेटर भी वर्क नहीं कर रहा है। डेंजी ने सीलिंग से जाने की भी कोशिश करी पर फिर भी वो एट्थ फ्लोर पर ही निकला। अब डेंजी कहता है कि शायद पावर ने जिस डेविल को मारा था उसने शायद मरते समय हमें ट्रैप में फंसा लिया। इस पर आकी कहता है कि किसी भी डेविल की पावर उसके मरते ही रिलीज हो जाती है। अब हिमेनो कहती है कि वो मांस का टुकड़ा अभी भी हिल डुल रहा है। हिमेनो कहती है कि पिछला डेविल सिर्फ एक चारा था, फर्स्ट टाइम ऐसा किसी ने हमारे साथ किया। आरआई कहता है कि हमारी हेल्प के लिए और कोई क्यों नहीं आया, तो हिमेनो कहती है कि शायद वो भी ट्रैप में फंस चुके होंगे। कोबेनाई रोने लगती है। आरआई कहता है कि क्या तुम्हें अपने भाई को कॉलेज नहीं भेजना? उस पर कोबेनाई कहती है कि मेरे पेरेंट्स ने इसी वजह से मुझे जॉब पर लगाया जो कि डेविल हंटर्स की है। इस पर पावर हंसने लगती है। हिमेनो उसे दिलासा देती है। अब हिमेनो आकी से पूछती है कि क्या तुम्हें कोई चीज़ परेशान कर रही है, तो वो कहता है कि क्या तुमने इन घड़ियों को देखा, ये आठ अठारह पर ही अटकी हुई हैं। अब हमारी मदद कोई नहीं कर सकता क्योंकि टाइम फ्रीज हो चुका है। डेंजी बात करता करता सो जाता है। हिमेनो डेंजी को उठाकर बात करती है। वो बताती है कि आकी अभी भी डेविल को ढूंढ रहा है। आरआई भी अपने कमरे में बैठा है और कुबेनाई डर के कारण टॉयलेट का पानी पीने ही जा रही होती है, लेकिन मैं उसे रोक लेती हूँ। डेंजी कहता है और पावर तभी पावर कहती है कि मुझे तो बस नोबेल प्राइज़ जीतना है, एक बार मैंने उसे जीत लिया तो सभी लोग मुझे प्रणाम करेंगे। अब हिमेनो अपनी लास्ट सिगरेट पीती हुई कहती है कि मुझे कोई चिंता नहीं है, आकी अपना काम कर रहा है और ये निकोटीन मुझे ऐसी सिचुएशन में हेल्प करती है। डेंजी कहता है कि ये सेम ब्रांड आकी भी पीता है। अब हिमेनो अपनी पुरानी यादों में चली जाती है जहाँ आकी से हिमेनो पूछती है क्या तुम ये सिगरेट पियोगे, तो वो कहता है कि ये सेहत के लिए हानिकारक है। वो कहता है कि मुझे सिगरेट पीना और दोस्त बनाना पसंद नहीं। वो कहती है कि मुझे पता है कि तुम अपने पेरेंट्स को बदला लेने के लिए और गन डेविल को मारने के लिए यहाँ आए हो। अब आगे देखता है कि हिमेनो को कोई औरत थप्पड़ मारती है, वो वहाँ से चली जाती है। वो आकी को बताती है कि वो उसकी गर्लफ्रेंड है, वो उन्हें डेविल से बचा नहीं पाए तो उन्होंने मुझे ये काम सौंपा।
पार्टनर।
आकी उसके पीछे जाता है और उसके कपड़ों पर च्युइंगम लगा देता है। हिमेनो कहती है डेविल उनसे नहीं डरते जो डेविल से नहीं डरते, डेविल उनसे डरते हैं जिनका स्क्रू ढीला होता है। ऐसा कहकर उसे सिगरेट पास करती है और वो सिगरेट को ले लेता है। अब आकी बताता है जिस डेविल को हमने मारा था अब वो और भी बड़ा हो चुका है।
अब वो डेविल उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट करने को कहता है। वो कहता है कि मुझे Denji नाम के बंदे को खाना है और मैं तुम सभी को छोड़ दूंगा। कोबेनाई Denji को मारने के लिए आती है, पर आकी टाइम पर उसके नाइफ को किक करता है और उसे बचा लेता है। अब आकी अपने फॉक्स डेविल को बुलाने की कोशिश करता है पर वो भी नहीं आ पाता है। हिमेनो अपने गोश्त से उसे मारने की कोशिश करती है पर वो डेविल और बड़ा हो जाता है। डेविल कहता है कि ये मेरी मेन बॉडी नहीं है और तुम मेरा हार्ट भी नहीं ढूंढ पाओगे, अब तुम्हारे पास एक ही चारा है। Denji कहता है कि मेरे मरने के बाद भी तुम इन्हें नहीं छोड़ोगे, पर हिमेनो कहती है ऐसा नहीं है, ये डेविल अपने वर्ड्स के पक्के होते हैं, अगर ये ऐसा नहीं करेंगे तो इन्हें मरना पड़ेगा। आरआई कहता है क्यों ना इसकी डील एक्सेप्ट कर लें। आकी कहता है कि इस डेविल को बेनिफिट होगा अगर इसने Denji को खाया तो। आकी कहता है कि हम डेविल हंटर्स हैं और हमें डेविल का ही हंट करना चाहिए। अब आरआई देखता है कि पावर ने सारा खाना खा लिया तो वो उस पर गुस्सा होता है। तभी वहाँ कोबेनाई नाइफ लेकर उस पर मारने के लिए आती है। वो कहती है कि ये सारी चीज़ इस फ्रेंड की वजह से हुई है। कोबेनाई चिल्लाती है, इस चीख की वजह से वो डेविल उनके पीछे पड़ जाता है। वो Denji को खाने की बात कहता है। अब वहाँ का फ्लोर टेढ़ा हो जाता है। सभी Denji को मरने के लिए कहते हैं। आकी कहता है कि मैं अपनी स्वॉर्ड से उसे मार दूंगा, लेकिन हिमेनो अपनी गोस्ट एबिलिटी से उसे पकड़ लेती है। अब कोबेनाई उस पर नाइफ लेकर अटैक करती है, लेकिन आकी उसे बचा लेता है। आकी कहता है कि अकेले गन डेविल को मैं नहीं मार सकता, पर मुझे Denji की ज़रूरत है, इसलिए मैं Denji को बचाऊंगा, चाहे अपनी लाइफ के कुछ पल उसके नाम क्यों ना कर दूं। अब Denji भी अपना प्लान बना लेता है और अपने chainsaw का वायर खींचकर उस डेविल के मुंह में कूद जाता है।